नमस्कार, जय हिंद। STUDY BHARAT में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे शिक्षण सहायक सामग्री या शिक्षक सहायक उपकरण यानी कि टीचिंग सपोर्ट सिस्टम या टीचिंग एड्स। तो आप सभी को पता है कि हम Paper 1 की शॉर्ट रिवीजन कर रहे हैं कि आपकी कम समय में सबसे बेस्ट तैयारी हो जाए। तो वीडियोस बिल्कुल फ्री है, आपको कुछ भी चार्ज नहीं पे करना। तो वीडियो को देखिए, लिखते जाइए, आपकी तैयारी हो जाएगी। अगर जिन बच्चों को पीडीएफ चाहिए इसके लिए जिसे मैं पढ़ा रहा हूँ, तो आप हमें इस नंबर पर कॉन्टैक्ट WhatsApp कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए आपको पेमेंट करना होगा, पीडीएफ आप ले सकते हैं, लेकिन वीडियोस बिल्कुल फ्री है। वीडियो देखिए, लिखेंगे, उसका कोई चार्ज नहीं है। जिनको पीडीएफ चाहिए वो पीडीएफ परचेज कर सकते हैं। सो यहाँ पे आपको इस नंबर पे कॉन्टैक्ट और WhatsApp करना है। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। देखिए, शिक्षण सहायक सामग्री क्या होती है। शिक्षण सहायक सामग्री वो होती है जब टीचर क्लास में बच्चों को पढ़ाते हैं तो पढ़ाने के वक्त क्या होता है कि वो जो चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं उसे बोलते हैं सहायक सामग्री। जैसे ब्लैक बोर्ड का इस्तेमाल किया, जैसे श्याम पट बोलते हैं उसका इस्तेमाल किया, चौक का इस्तेमाल किया, तो उसे बोलते हैं सहायक सामग्री। जब शिक्षक क्लास में बच्चों को पढ़ाते हैं, पढ़ाने के लिए जिन वस्तुओं का इस्तेमाल किया जाता है तो उसे सहायक सामग्री कहा जाता है। तो ये सहायक सामग्री बहुत ज़्यादा आवश्यक है एक शिक्षक के लिए। शिक्षण सहायक सामग्री किसी भी कक्षा का अभिन्न अंग होता है। शिक्षण सहायक सामग्री के कई लाभों में शिक्षार्थियों की पढ़ने के शिक्षार्थियों की पढ़ने की समझ कौशल में सुधार करने में मदद करना, कौशल अवधारणा को चित्रित करना या मजबूत करना शामिल है। अब देखिए, यहाँ पे जब शिक्षक क्लास में बच्चों को पढ़ाते हैं तो उसके लिए जब चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है, उससे क्या होता है कि पढ़ने की समझ में कौशल में सुधार होता है। जैसे मान लीजिए मान लीजिए कि शिक्षक क्लास में अगर मैथ्स के सवाल करवाने हैं तो उसके लिए ब्लैक बोर्ड का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो ऐसे ही बोल के समझाया नहीं जा सकता। अदरवाइज़ जो बाकी सब्जेक्ट होते हैं वो तो समझाए जा सकते हैं, मैथ्स एक ऐसी चीज़ है जिसे लिख के ही समझाना होता है। सो यहाँ देखिए तीन प्रकार हैं टाइप्स ऑफ टीचिंग एड, यानी कि शिक्षण सहायक सामग्री के प्रकार। दृश्य सहायक सामग्री यानी कि विजुअल एड्स, जो चीज़ें देखिए दिखाई देती हैं, यानी कि टीचर पढ़ाने के टाइम पे, अध्यापक अध्यापक पढ़ाने के टाइम पे जब वस्तुओं को दिखाते हैं, जब सामने रख, सामने रख के दिखाते हैं विजुअल एड्स, उसे कहते हैं। जैसे प्रोजेक्टर के ऊपर मान लीजिए कोई वस्तु दिखा दी, उसके अलावा सामने कोई मॉडल रख दिया, वो चीज़ जो चीज़ें सिर्फ दिखाई देती हैं उसे बोलते हैं दृश्य सहायक सामग्री, यानी कि सिर्फ चीज़ों को दिखाना, दृश्य दिखाना, चाहे वो कोई फ़ोटो हो सकती है, आ, कोई यहाँ पे आ, कोई स्टैचू हो सकता है, कोई भी कुछ चीज़ हो सकती है।
सो नेक्स्ट यहाँ पे देखिए है श्रव्य सामग्री यानी कि ऑडियो सहायक सामग्री, ऑडियो एड्स। अब ये क्या होती है, जब चीज़ें सुनाई देती हैं, जिससे हम चीज़ें सुन के ज्ञान प्राप्त करते हैं। जैसे रेडियो हो गया, एफएम हो गया, इससे हम चीज़ सुनते हैं ना। तो देखिए चीज़ जब सुनाई देती है, वो चीज़ जो होती है उसे बोलते हैं श्रव्य सामग्री। तो ये शिक्षण सहायक सामग्री के अंदर आती है। एक होती है दृश्य श्रव्य सामग्री, ऑडियो विजुअल सहायक सामग्री या ऑडियो वीडियो एड्स। इसके अंदर क्या होता है, जब चीज़ें सुनाई भी देती हैं, दिखाई भी देती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हम कोई मूवी देखती हैं, टेलीविज़न हो गया, सिनेमा हो गया, जहाँ पे मूवी दिखाई जाती है, वो चीज़ हमें सुनते भी हैं, हम देखते भी हैं। मान लीजिए हमें किसी क्रांतिकारी के बारे में पढ़ना है या ये पढ़ना है अंग्रेज़ों का आगमन कैसे हुआ इंडिया में, है ना, भारत में आगमन कैसे हुआ, अंग्रेज कैसे गए, ये सब कुछ जो हमें एक फिल्म के तौर पे, एक नाटक के तौर पे जब हमें दिखाया जाता है, तो वो हम चीज़ सुनते भी हैं, देखते भी हैं, उससे हम काफ़ी कुछ सीखते हैं। तो इसके अंदर वो चीज़ आती है। तो नेक्स्ट यहाँ पे देखिए ऑनलाइन बनाम ऑफलाइन पद्धतियों में अंतर, different different between online versus offline method. अब देखिए ऑनलाइन ऑफलाइन का क्या मतलब है। ऑनलाइन एजुकेशन का, ऑनलाइन मेथड का मतलब होता है जब हम अपने घर पे बैठ के लेक्चर को देखते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप ये मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो आप ये वीडियो कहीं पे भी देख सकते हैं, अपने घर पे, ऑफिस पे, बाहर कहीं पे भी। तो यहाँ पे आपको मेरे सामने आने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि जो भी ये वीडियो देख रहा है तो उसको टीचर के सामने फेस टू फेस आने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी तरफ जो ऑफलाइन शिक्षण होता है उसके अंदर आपको किसी स्कूल में, कॉलेज में, क्लास में जाके शिक्षण लेना पड़ता है। तो ऑनलाइन में क्या होता है, आप लेक्चर जब मर्जी जितना मर्जी देख सकते हैं। ऑफलाइन में आपको पूरा लेक्चर देखना होता है। ऑफलाइन में आपको जाना पड़ता है घर से, ऑनलाइन में आपको कहीं नहीं जाना पड़ता। जैसे देखिए कोरोना काल के दौरान देखिए सारी शिक्षण नीतियाँ थी, जो सारी शिक्षा थी ऑनलाइन हो गई थी ना। तो क्लास में क्या करते थे, टीचर बच्चों को अपने घर से ही बैठ के पढ़ाया करते थे। बच्चे भी कंप्यूटर के पास बैठ जाते थे पढ़ने के लिए और टीचर भी वहाँ पे उनको समझाते थे। तो यहाँ पे पढ़ लेते हैं, देखिए ऑफलाइन और ऑनलाइन पद्धतियों के बीच सबसे बड़ा मुख्य अंतर स्थान का है। स्थान मतलब ऑफलाइन शिक्षण प्रशिक्षण में छात्रों को यह बाध्यता होती है, ऑफलाइन शिक्षण प्रशिक्षण में छात्रों को यह बाध्यता होती है कि उन्हें शिक्षण संस्थान या प्रशिक्षण स्थल जाना पड़ता है। वही बात आ गई ना। ऑफलाइन के लिए देखिए अगर आप किसी कॉलेज स्कूल में पढ़ते हैं या किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं, आपको वहाँ पे जाना ज़रूरी है। दूसरी ओर ऑनलाइन क्या होती है, जिसमें छात्र को किसी भी स्थान या अपने घर से किसी भी स्थान पे या घर से ही बैठ के शिक्षा या प्रशिक्षण ग्रहण कर सकते हैं। अब आपको देखिए Ugc NET तैयारी करने के लिए कोचिंग सेंटर जाना पड़ेगा, लेकिन ऑनलाइन में आपको ऐसा नहीं करना पड़ता। ऑफलाइन में जाना पड़ेगा, ऑनलाइन में कहीं नहीं जाना।
दोनों के बीच मुख्य अंतर यह है कि ऑनलाइन पद्धतियों के उपयोग में समय की बाध्यता नहीं होती। छात्र किसी भी समय अपनी सुविधा अनुसार उनकी सहायता से शिक्षा या प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं। ऑफलाइन पद्धतियों का उपयोग करके उपयोग करने के लिए छात्रों को शिक्षण संस्था या प्रशिक्षण स्थल जाना पड़ता है। देखिए वही बात आ गई। यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे समय की, ऑनलाइन में समय की कोई बाध्यता नहीं है। अगर आपको कोई चीज़ पढ़नी है, जैसे मेरा मान लीजिए कोई लेक्चर एक घंटे का है, आप उसे दस मिनट, पंद्रह मिनट, आधा घंटा देख सकते हैं। बाद में जब भी टाइम मिले आप बाद में बाकी लेक्चर देख सकते हैं। लेकिन ऑफलाइन के अंदर आपको पूरी पूरी क्लास अटेंड करनी ही पड़ती है। तो ये सबसे बड़ा अंतर है। अब बात कर ली जाए यहाँ पे शिक्षण सहायक प्रणाली, जिसमें परंपरागत, आधुनिक और आईसीटी आधारित है। तो यहाँ पे बात करते हैं, देखिए वो शिक्षण सहायता प्रणाली, इनकी टीचिंग सपोर्ट सिस्टम जो पहले के दौर पे था, आज के दौर पे है और आने वाले दौर में होगा। सो परंपरागत शिक्षण व्यवस्था की बात करते हैं, ट्रेडिशनल एजुकेशन सिस्टम की। इस व्यवस्था में प्रत्यक्ष कक्षा शिक्षण ही शिक्षा की मुख्य प्रक्रिया होती है। देखिए परंपरागत शिक्षा वो शिक्षा है जो पहले के ज़माने में होती थी। यहाँ पे क्या है, कक्षा शिक्षण यानी कि जो शिक्षा दी जाती है वो कक्षा के अंदर ही होती है। उसके बाद इस व्यवस्था में आयु, प्रवेश एवं पूर्व उपलब्धियों से संबंधित कठोर नियम होते थे। इसमें होता था कि बच्चा कब पढ़ने की उम्र में होगा, कब उसे स्कूल में डालना है, कैसे उसका एडमिशन होगा, उसके बाद उसके उसके पास क्या-क्या पूर्व उपलब्धियाँ उसकी क्या-क्या होनी चाहिए, बहुत सारी रिक्वायरमेंट वहाँ पे होती थी। तो यहाँ पे देखिए, यह शिक्षक एवं छात्रों के बीच प्रत्यक्ष कक्षागत परिस्थितियों में संपन्न होने वाली शिक्षण अधिगम प्रक्रिया है। तो यहाँ पे देखिए सबसे बड़ी बात क्या है कि शिक्षक और छात्रों के बीच में क्या है कि प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष कक्षागत परिस्थितियाँ, मतलब कि टीचर आमने सामने होके बच्चों को यहाँ पे पढ़ाते थे। उसके बाद देखिए इस शिक्षण में, इस शिक्षण व्यवस्था में छात्रों को किसी भी प्रकार की मुद्रित सामग्री यानी कि प्रिंटेड मटेरियल प्रदान नहीं किया जाता था, उन्हें सिर्फ लिखवाया जाता था। ऐसा नहीं कि बुक्स दे दी, ये दे दिया, सिर्फ उनको लिखवाया जाता था बस। यह शिक्षा प्रणाली विद्यालय बंधनों से युक्त व्यवस्था है। अब देखिए यहाँ पे जो विद्यालय बंधन है, विद्यालय बंधन मतलब जो स्कूल्स के, जो स्कूल के रूल्स होते हैं उसके अकॉर्डिंग इन्हें चलना पड़ता है। तो ये वो शिक्षा व्यवस्था थी, बहुत कड़े नियम होते थे। इस शिक्षण व्यवस्था में छात्र का प्रथम स्थान होता था। यहाँ पे छात्रों का प्रथम, प्रथम स्थान है। यह शिक्षण व्यवस्था लचीली नहीं थी, इसमें छात्रों की रुचि का कोई ध्यान नहीं रखा जाता था। इस शिक्षण व्यवस्था में जीवन को वास्तविक संबंधों का अभाव पाया जाता है। देखिए यहाँ पे इसका लाइन का मतलब है ना कि छात्रों की रुचि का ध्यान नहीं रखा जाता था, मतलब यहाँ पे क्या है, ये टीचर सेंटर्ड थ्योरी है, यानी कि अध्यापक सहायक प्रणाली है ये। यहाँ पे जो टीचर ने पढ़ा दिया, जो अध्यापक ने पढ़ा दिया, आपको वही पढ़ना पड़ता था, चाहे आपको समझ में आए ना आए, रट्टा लगाना पड़ता था। तो इसमें देखिए कौन कौन से उपकरण शामिल थे, कौन कौन से उपकरणों का प्रयोग किया जाता था परंपरागत में। ब्लैक बोर्ड जिसे श्यामपट्ट भी कहते हैं, पाठ्य पुस्तक, चित्र और चार्ट हो गए, चित्र हो गए, पोस्टर, नक्शा, atlas, globe, worksheet, science lab, model, प्रश्न, कहानी की बात करना, नाट्यकरण, मौखिक परीक्षण, ये सारी चीज़ें इसमें आती थी। अब बात करते हैं यहाँ पे आधुनिक शिक्षा व्यवस्था की। आधुनिक शिक्षा व्यवस्था मॉडर्न एजुकेशन, जिसका कार्यकाल देखिए 1980 से 2000 के बीच में माना जाता है। देखिए यहाँ पे क्या है, पहले जो थी शिक्षण व्यवस्था परंपरागत वाली वो अध्यापक केंद्रित थी, लेकिन अभी जो है ये शिक्षार्थी केंद्रित है, यानी कि स्टूडेंट सेंट्रिक है। यहाँ पे बालक के व्यक्तित्व का महत्व रखा जाता है। यहाँ पे ये देखा जाता है कि क्या जो हमने सिलेबस लगाया है क्या उसे स्टूडेंट समझ पाएंगे या उनके अकॉर्डिंग है, तो इसको ध्यान में रख के सिलेबस सेट किया जाता है। सो देखिए शिक्षा शिक्षा में क्रियाशीलता के सिद्धांत का महत्व। यहाँ पे क्रियाशीलता का सिद्धांत है, यानी कि शिक्षा देखिए हमेशा बदलती रहती है, क्रियाशील है, हमेशा लगातार जो भी बदलाव है उसमें चेंजेस किए जाते हैं जो जो समय के अकॉर्डिंग होती है। उसके बाद देखिए शिक्षा में व्यवहारिक ज्ञान पर बल। यहाँ पे व्यवहारिक ज्ञान पर बल दिया जाता है कि जो हम पढ़ रहे हैं वो हमारे आगे जाके काम आएगा। सामाजिक गुणों के विकास पे बल, यानी कि जो हमारा समाज है, हम यहाँ पे रहते हैं, हमें कैसे रहना है, उसके ऊपर बल दिया जाता है। व्यक्तित्व के विकास पर बल, यानी कि हम पढ़ लिख के क्या बन सकते हैं, इससे क्या समाज में सुधार होगा, उसको बताया जाता है। सामुदायिक जीवन पर केंद्रित केंद्रित सामुदायिक जीवन, हम जिस समुदाय से रहते हैं, जिस समुदाय से आए हैं, वहाँ पे हमारा जीवन स्तर कैसा हो सकता है, कैसा होना चाहिए, वो बताया जाता है। आधुनिक शिक्षा प्रणाली के उपकरण देखिए, कंप्यूटर है, इंटरनेट सर्फिंग है, लैपटॉप है, इलेक्ट्रॉनिक है, नोटबुक, ई रीडिंग, कंप्यूटर शिक्षा, ऑनलाइन टेस्ट, ऑन ऑनलाइन शब्दकोश, ऑनलाइन ई पुस्तकें, पावर पॉइंट स्लाइड होगी, प्रोजेक्टर हो गया, YouTube, Google, CD, DVD, smart board, audio video व्याख्यान, ऑनलाइन विश्वकोश, ये सब कुछ इसमें आ गया, यानी कि आज के ज़माने की ये मॉडर्न एजुकेशन है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आती है शिक्षा आईसीटी आधारित शिक्षण शिक्षा, यानी कि आईसीटी बेस्ड कौन सी शिक्षा है, तो चलिए उसकी बात कर लेते हैं। देखिए ई लर्निंग और दूरस्थ शिक्षा कार्यक्रमों में ऑनलाइन शिक्षा के माध्यम से शिक्षण अधिक रोचक और आसान हो रहा है। अब देखिए आप घर पे बैठे बैठे शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं, अपना कोर्स कर सकते हैं ऑनलाइन माध्यम से। इससे क्या है, ये आसान भी हो रहा है और रोचक भी हो रहा है। इस समय विशिक्ष इस समय विभिन्न कक्षाओं, बौद्धिक क्षमताओं तथा इन अधिगम में शोध के लिए उपयुक्त शिक्षा शास्त्र प्रवृत्तियों का विकास परियोजना आईआईटी खड़गपुर द्वारा क्रियान्वित किया जा रही है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम है, जो ऑनलाइन शिक्षा दी जा रही है, वो आईआईटी खड़गपुर के द्वारा क्रियान्वित की जा रही है, उनके द्वारा चलाई जा रही है। यहाँ पे क्या है, बौद्धिक जो समक्षताएँ हैं, यानी कि जो हम सामने रख के जैसे क्लास में हम बैठ के पढ़ते हैं, तो वहाँ से डायरेक्ट आपको घर पे ही कोचिंग दी जा रही है, लेकिन कैसे, ऑनलाइन माध्यम से। तो इससे बहुत बड़ा फ़र्क पड़ रहा है। जो बच्चे देखिए पढ़ाई के साथ साथ काम भी करते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा आसानी इसमें हो गई है। बीसवीं शताब्दी के बाद अब हम आईसीटी का उपयोग कर रहे हैं। देखिए टाइम की बहुत कमी है, लेकिन आजकल इंसान मशीन बना हुआ है, सारे काम करने हैं, पढ़ाई भी करनी है, सब कुछ करना है, तो वो ऑनलाइन यहाँ पे कोर्स कर सकते हैं। आईसीटी आईसीटी के द्वारा देखिए एक समय में अलग अलग कोर्स कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप कोई कोर्स कर रहे हैं, आप दूसरा कोर्स भी साथ में कर सकते हैं, आपको ईजी यहाँ पे हो जाएगा। आईसीटी के द्वारा सभी को विशेष शिक्षा दी जाती है, विशेष प्रकार की शिक्षा है, घर बैठे कर सकते हैं, जैसे मर्जी कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। इसमें देखिए कौन कौन से उपकरण हैं। टीडीएल यानी कि टीचर डायरेक्ट लर्निंग, यानी कि टीचर आपको डायरेक्ट भी पढ़ाएंगे। एलडीएल लर्नर डायरेक्ट लर्निंग, जो लर्नर है शिक्षार्थी वो डायरेक्ट पढ़ेंगे। LMS learner manager system है कि जैसे मोबाइल ऐप वगैरह हो गया, वेबसाइट होगी, कैसे पढ़ेंगे आप, है ना, वो चीज़ आपको प्रोवाइड करवाई जाती है। Sports small private online learning है। उसके बाद मूक हो गया जो हमने आपको पढ़ाया था, मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स, स्वयं हो गया, स्वयं प्रभा हो गया, एन आई ओ एस हो गया, नेशनल इंस्टीट्यूट ओपन स्कूल, इसके ये टूल्स हैं, इसके ये उपकरण हैं। तो यहाँ पे बात आ गई है अभी मूल्यांकन प्रणाली की। देखिए मूल्यांकन क्या है। देखिए मूल्यांकन का सबसे सामान्य अर्थ है मूल्य अंकन करना। हम किसी भी चीज़ के मूल्य का आंकलन कर सकते हैं या उसका मूल्य जान सकते हैं। यह बात मूल्यांकन एक नवीन तकनीकी पद है। इसका प्रयोग इस प्रकार के मापन के लिए किया जाता है जो पुराने परीक्षणों एवं परीक्षाओं की तुलना में अधिक व्यापक एवं नवीन है। अब देखिए मूल्यांकन प्रणाली क्या है कि जब हम किसी चीज़ को जांचते परखते हैं, मान लीजिए कि आपने Ugc NET की तैयारी कर ली है, तो उसके बाद आपने क्वेश्चन आंसर लगा के देखे तो उससे ही जांचेंगे ना। मान लीजिए आपने Paper 1 पूरा पढ़ लिया, आप कैसे पता करेंगे कि आपको Paper 1 आ चुका है? जब आप उसके प्रीवियस क्वेश्चन लगा के देखें, पिछले वर्षों के प्रश्न उत्तर या कोई और क्वेश्चन आंसर लगा के देखेंगे, तभी अगर आप उसे सॉल्व करेंगे तभी आपको पता चलेगा ना कि आपने कितना किया है। आपको लगता है कि हाँ आपने अच्छे से कर लिया, लेकिन जब आपने क्वेश्चन आंसर लगाया आपसे लगे नहीं, तो उससे क्या होगा कि आपका जो मूल्यांकन है वो गलत हो गया कि आप एग्ज़ाम नहीं कर सकते। लेकिन दूसरी तरफ जब आपने अच्छे से पढ़ाई कर लिया, आपने सारे क्वेश्चन आंसर सही कर दिए, इसका मतलब आप Ugc NET qualify कर सकते हैं। तो ये हो गया मूल्यांकन। हम जो भी चीज़ करते हैं उसका अंकन करना, उसे माप तोल के देखना कि वो सही है कि गलत है।
मूल्यांकन के प्रकार देखिए, टाइप्स ऑफ एवेल्यूशन, यहाँ पे तीन प्रकार हैं, नैदानिक मूल्य, औपचारिक मूल्य, योगात-, योगात्मक मूल्यांकन, यानी कि diagnostic, formal, summative. Diagnostic evaluation क्या है? देखिए, जब क्लास में पढ़ाने से पहले सिलेबस सेट किया जाता है, सारी कमियां दूर की जाती हैं, यानी कि ये वो अवस्था है यहाँ पे जो जो कमियां हैं पहले ही दूर करना। जैसे सबको पता है कि एक स्कूल के अंदर कंप्यूटर का होना बहुत ज़रूरी है, अगर वहाँ पे कंप्यूटर्स नहीं है तो पहले वो लगवाए जाते हैं, है ना, वो चीज़ें कि ताकि बाद में प्रॉब्लम ना आए। तो ये वो स्थिति है जहाँ पे सारे नियम कानून पहले बनाए जाते हैं, जहाँ पे सारी चीज़ें पहले देखी जाती हैं कि टीचर कैसे भर्ती करने हैं, अध्यापक कैसे होने चाहिए, स्कूल कैसा होना चाहिए, कक्षाएं कैसे होनी चाहिए, जो सब कुछ पहले ही चीज़ें देखी जाती हैं, है ना। डायग्नोस्टिक हो गया, अगर किसी चीज़ में कोई कमी है वो पहले इसे दूर कर दिया जाता है। तो दूसरे जो औपचारिक मूल्यांकन है फॉर्मल एवेल्यूशन का, यहाँ पे क्या होता है कि जब कोर्स चलाया जाता है, कोर्स चलने के दौरान अगर कोई प्रॉब्लम आती है, अगर कोई समस्या आती है, तो कोर्स चलते चलते उसमें उसे दूर किया जाता है। जैसे एक स्कूल को हमने बना दिया, सब कुछ उसमें रख दिया, लेकिन वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम रहने लगी, बिजली चली जाती है, तो बाद में देखा गया ना कि बच्चों की पढ़ाई डिस्टर्ब ना हो तो वहाँ पे जनरेटर का होना ज़रूरी है, है ना। इसलिए बाद में क्या किया, जनरेटर की व्यवस्था वहाँ पे कर दी। तो ये क्या हुआ, करते करते यानी कि जो भी यहाँ पे पढ़ाया जाता है उसको दौरान जो चीज़ों की कमियाँ आती हैं उन्हें दूर करना। पहले में क्या थी कि पढ़ाई शुरू करने से पहले ही चीज़ें जो कमियों को दूर करना। दूसरे में क्या था फॉर्मल में कि पढ़ाई करने के दौरान, कोर्स करने के दौरान कोई प्रॉब्लम आती है उसे दूर करना। तीसरी है सोमेटिव असेसमेंट, योगात्मक मूल्यांकन, यानी कि जब आपका कोर्स ख़त्म हो जाता है उसके बाद मूल्यांकन करके देखा जाता है कि जो शिक्षक जिन्होंने अच्छा पढ़ाया है, किन्होंने अच्छा पढ़ाया है, किन्होंने बुरा पढ़ाया है, वो सब कुछ यहाँ पे देखा जाता है। जिनको अच्छा पढ़ाया, जिन्होंने अच्छा पढ़ाया है, देखिए उनको उनका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो और बढ़ा दिया जाता है, सैलरी बढ़ा दी जाती है। जिन्होंने अच्छा नहीं पढ़ाया, जो पढ़ाने योग्य नहीं थे, उनको हटा दिया जाता है। तो ये इसमें आता है। तो नेक्स्ट अब हम बात करेंगे मूल्यांकन की शिक्षा में आवश्यकता एवं महत्व, ये कि need and importance in education of evaluation. अब देखिए मूल्यांकन की शिक्षा अवस्था में, शिक्षा में आवश्यकता क्यों है, महत्व क्या है। देखिए सीखने की प्रेरणा, सीखने की प्रेरणा होगी, मूल्यांकन होगा तभी सीखने की प्रेरणा होगी ना। मान लीजिए कि आप मूल्यांकन की प्रक्रिया ना हो, अब देखिए कोई बच्चा किसी क्लास में पढ़ता है, उसके फाइनल के एग्ज़ाम होते हैं तभी वो आगे क्लास में जाएगा ना। अगर मान लीजिए वो फेल हो जाता है, अगर आप Ugc NET exam देते हैं, आप फेल हो जाते हैं तो आप फिर से ट्राई करते हैं ना। इससे क्या है, आपको सीखने की प्रेरणा मिलती है कि ताकि जो आपने गलतियाँ की है उसे दूर किया जा सके, तो वो पता चलेगा मूल्यांकन में। पाठ्यक्रम में परिवर्तन, अब देखिए समय समय में Ugc NET की सिलेबस में भी चेंज होता है। हमेशा ही जो स्कूल की एजुकेशन होती है या कॉलेज की होती है, यूनिवर्सिटी की होती है, वहाँ पे ही कुछ ना कुछ अपडेट कर दिया जाता है, पाठ्यक्रम में परिवर्तन किया जाता है कि ताकि जो जो नई चीज़ें आ रही हैं उनको आपको पढ़ाया जाना ज़रूरी है, ठीक है, वो चीज़ें।
शिक्षण में उन्नति, देखिए शिक्षण में उन्नति के लिए मूल्यांकन ज़रूरी है। मान लीजिए कि शिक्षण में उन्नति कैसी है, देखिए कोरोना से पहले सारी चीज़ें जो थी वो सारी ऑफलाइन थी, परंपरागत तरीके से मैं आपको कह देता हूँ ब्लैक बोर्ड में पढ़ाते थे। लेकिन कोरोना के बाद देखिए सब कुछ डिजिटल हो गया। आजकल सभी को गूगल मीट चलाना है, ऑनलाइन क्लासेस देनी है और साथ में यहाँ पे क्या है कि स्मार्ट बोर्ड भी लेके आना है। तो शिक्षण में उन्नति होगी ना। जो टीचरों को पता नहीं है कंप्यूटर कैसे चलाना है वो भी कंप्यूटर चला रहे हैं, वो भी कंप्यूटर के द्वारा शिक्षा दे रहे हैं, है ना। आजकल की आजकल की डिमांड है ये, तो उसके अकॉर्डिंग चलना। निर्देशन एवं परामर्श में सहायक, देखिए निर्देशन और परामर्श में सहायक है। परामर्श मतलब निर्देशन मतलब कि जो चीज़ यहाँ पे पढ़ाई गई है, जैसे निर्देश किया गया है कि ये चीज़ ऐसे करनी है, अगर उसमें कोई कमी है तो उसमें परामर्श दिया जाता है कि हाँ ये चीज़ मुश्किल है, इसे आसान बना दिया जाए, है ना, वो चीज़। परीक्षा प्रणाली में सुधार, अगर देखिए परीक्षा प्रणाली क्या है कि जैसे पहले क्या होता था कि क्वेश्चन सिंपल पूछे जाते हैं, प्रश्न सिंपल पूछे जाते हैं। अब दौर बदला है प्रश्नों का, जो दौर है वो भी बदल गया, प्रश्नों में सुधार हो गया, प्रश्न डिफरेंट डिफरेंट तरीके से पूछे जाते हैं। परीक्षा प्रणाली में सुधार हुआ, पहले ऑफलाइन टेस्ट था, अभी ऑनलाइन कंप्यूटर पे टेस्ट हो रहे हैं, है ना। आपका Ugc NET का एग्जाम भी पहले ऑफलाइन होता था, ऑनलाइन हो गया। पहले आपका पूरा पूरा दिन लग जाता था, सात आठ घंटे लग जाते थे पेपर देने में, अब आपका तीन घंटे में हो जाता है। तो ये परीक्षा प्रणा-, परीक्षा प्रणाली में सुधार हुआ ना। विद्यालयों में सुधार, जहाँ पे देखिए विद्यालयों में कंप्यूटर नहीं थे, कंप्यूटर पहुँचाए गए और जो बहुत सारी चीज़ें देखी गई उसके अंदर, बहुत सारी चीज़ें डिजिटल तौर के ऊपर नई नई चीज़ें लेके आए। आजकल आप किसी भी गांव के स्कूल में जाकर देख लीजिए, तकरीबन सभी जगह कंप्यूटर लगे हुए हैं, अच्छी अच्छी क्लासेस वहाँ पे बनाई गई हैं। सो नेक्स्ट आ गया मूल्यांकन प्रक्रिया यानी कि एवेल्यूशन प्रोसेस। सो यहाँ पे बात करते हैं, देखिए प्रभावी शिक्षण मूल्यांकन कई स्रोतों से डेटा एकत्रित करना, जिससे यह सुनिश्चित होता है कि सभी शिक्षण संबंधी गतिविधियों के को लोगों द्वारा रेट करने के लिए सबसे अच्छी योग्यता प्राप्त की जाती है। मूल्यांकन की रेटिंग देखिए कैसी होती है। मूल्यांकन की रेटिंग का आधार क्या है, जैसे सहकर्मी रेटिंग। अब देखिए यहाँ पे देखा जाता है कि अगर कोई टीचर अच्छा पढ़ाता है तो वो कैसे अच्छा पढ़ाएगा, इसके लिए देखिए जब भी किसी टीचर की भर्ती की जाती है तो उसके लिए क्या है, सहकर्मी रेटिंग होती है। जैसे मान लीजिए एक कक्षा, एक एक स्कूल के अंदर, एक कॉलेज के अंदर अगर मान लीजिए कि बहुत ज़्यादा टीचर है, जैसे कॉलेज में होता है ना डिपार्टमेंट बने होते हैं, जैसे हिस्ट्री का, पॉलिटिकल साइंस का, वहाँ पे क्या होता है एक डिपार्टमेंट में चार या पांच टीचर होते हैं। तो अगर किसी में कोई कमी है एक टीचर में, तो बाकी टीचर बोलते हैं हाँ इसमें ये कमी है, अगर कमी नहीं है तो बाकी टीचर उनकी सपोर्ट करते हैं। तो ये एक रेटिंग देने का काम है जो सहकर्मी टीचर देते हैं। उसके बाद देखिए छात्र रेटिंग। छात्र रेटिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर शिक्षक जैसे बच्चों को पढ़ाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है कि छात्र से पूछा जाता है कि क्या टीचर का पढ़ाया आपको समझ में आता है या नहीं। अगर उनको समझ में आता है पढ़ाया हुआ तो वो बोलते हैं हाँ, अगर नहीं बोलते हैं ना। इससे एवेल्यूएशन की जाती है, मूल्यांकन किया जाता है कि टीचर को आगे कंटिन्यू करना है या नहीं।
शिक्षण विभाग, देखिए शिक्षण विभाग जो है वो भी पहले देखते हैं कि स्कूल में अगर किसी को रखना है तो उसके लिए टेट का एग्ज़ाम ज़रूरी है, क्वालिफाई होना, कॉलेज यूनिवर्सिटी में नेट का क्वालिफाई होना ज़रूरी है, है ना। तो शिक्षण विभाग इन चीज़ों पे मूल्यांकन करके देखता है कि जो उन्होंने देखा है शिक्षण शिक्षा के लिए अगर शिक्षक कोई चाहिए तो क्या उसके लिए वो सारी चीज़ें पूरी करते हैं, क्या उनके पास वो सारे सर्टिफिकेट हैं। शिक्षण और सीखने की छात्रवृत्ति, अब देखिए यहाँ पे शिक्षण है और सीखने की छात्र, अब देखें यहाँ पे क्या है कि जो उनका संबंध आपस में कैसा है शिक्षक का और छात्रों का, क्या जो शिक्षक पढ़ा रहे बच्चे से अच्छे से सीख रहे हैं या नहीं, वो देखा जाता है। उसके बाद देखिए योगात्मक और औपचारिक मूल्यांकन। औपचारिक मूल्यांकन में देखिए अच्छी बुरी चीज़ें देखी जाती है कि क्या टीचरों के द्वारा पढ़ाया बच्चों को समझ में आ रहा है या नहीं, ये चीज़ इसमें आती हैं। घूम फिर के देखिए वही चीज़ें हैं जो हमने पढ़ी हुई हैं। नेक्स्ट है मूल्यांकन की तकनीक। मूल्यांकन की तकनीक क्या है, देखिए पहली है अवलोकन तकनीक यानी कि ऑब्जर्वेशन टेक्निक। यहाँ पे ऑब्जर्व किया जाता है क्लास को कि क्या बच्चे सिंसियर तरीके से, शांत तरीके से बैठ के पढ़ते हैं, क्या टीचर से क्लास कंट्रोल हो रही है, अध्यापक छात्रों को कंट्रोल कर पा रहे हैं या नहीं। उसके बाद देखिए सेल्फ रिपोर्ट टेक्निक होती है, स्व आख्या तकनीक होती है। सेल्फ रिपोर्ट टेक्निक में देखिए कि टीचर को खुद उनकी कमियां गिनाई जाती हैं, उनको दिखाया जाता है कि उनको कहाँ पे क्या करना है, कहाँ पे क्या सुधार करना है। परीक्षण तकनीक होती है, टेस्टिंग टेक्निक। अब देखिए टीचर ने बच्चों को पढ़ा दिया, अध्यापक ने बच्चों को पढ़ाया क्लास में, फिर बच्चों से क्वेश्चन पूछ के देखे जाते हैं उसके अकॉर्डिंग। तो मान लीजिए कि वो उसके जवाब दे देते हैं तो होता है कि हाँ जो टीचर पढ़ा रहे हैं वो सही है। उसके बाद देखिए समाजमितीय तकनीक, सोशोमेट्रिक टेक्निक्स। समाजमितीय टेक्निक में देखिए सोशोमेट्रिक में जैसे जिस सोसाइटी से बच्चे बिलोंग करते हैं कि क्या टीचर उनको एक अच्छा नागरिक बनने की प्रेरणा दे रहे हैं या नहीं, या जो पढ़ाया जाता है उनको पॉजिटिव वे में पढ़ाया जा रहा है कि नहीं, वो देखा जाता है। प्रक्षेपी तकनीक यानी कि प्रोजेक्टिव टेक्निक, इसमें देखिए छात्रों को प्रोजेक्ट बनाने के लिए दिया जाता है कि ताकि जो प्रोजेक्ट बनाया जाता है उसमें छात्र क्या करते हैं, अपनी समझ के अकॉर्डिंग उस चीज़ को बना के लेके आते हैं। तो वहाँ पे मूल्यांकन किया जाता है कि क्या जो टॉपिक दिया था वो उसके अकॉर्डिंग है या नहीं। अब नेक्स्ट देखें यहाँ पे है उच्च शिक्षा के विकल्प आधारित क्रेडिट प्रणाली। अब देखिए C B S system, C B C S होता है चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम। मान लीजिए कि आप एक इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं, एक इंस्टीट्यूशन में, जैसे आप किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, ठीक है, वहाँ पे पढ़ने के दौरान आपको लगता है कि जैसे आपने आर्ट्स का सब्जेक्ट लिया, आपको एक कॉमर्स का कोई सब्जेक्ट पढ़ना है, साइंस का कोई सब्जेक्ट पढ़ना है, तो आप अनदर इंस्टीट्यूट में, किसी और इंस्टीट्यूट में या किसी और यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेके उसे भी अब कर सकते हैं, ठीक है। आप कोई एक सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, जैसे आप जर्नलिज्म पढ़ रहे हैं, अगर आपको कोई आर्ट्स का सब्जेक्ट पढ़ना है, कोई कुछ पढ़ना है, तो आप अनदर इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेके वहाँ पे वो भी कोर्स कर सकते हैं। इनकी एक साथ आप दो यूनिवर्सिटी से कोर्स कर सकते हैं, जिसमें क्या है आपको पॉइंट्स मिलेंगे, आपको ग्रेड मिलेंगे। वो ग्रेड आपके पहले वाले कोर्स में काम आ जाएंगे। यानी कि आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हैं, मर्ज़ी आपकी है सब्जेक्ट का चुनाव करने की, और उसके बाद ग्रेडिंग देने की मर्ज़ी उनकी है। पहले क्या होता था, जब आपने एक कोर्स कंप्लीट किया तो आप एक ही समय पे एक ही कोर्स कर सकते हैं। अभी आप एक समय पे दो या तीन कोर्स कर सकते हैं, इसके according choice based credit system के अकॉर्डिंग। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि अगर भारत में शिक्षा की गुणवत्ता को लेकर बात की जाए तो हमारा देश सबसे पीछे नज़र आता है। यही वजह है कि राष्ट्रीय शिक्षा उच्च शिक्षा मूल्यांकन परिषद द्वारा जारी सर्वेक्षण रिपोर्ट में पाया गया कि भारत में अट्ठासठ प्रतिशत विश्वविद्यालयों और नब्बे प्रतिशत कॉलेजों में उच्च शिक्षा की गुणवत्ता या तो मध्यम दर्जे की या फिर दोषपूर्ण पाई गई है। तो देखिए यहाँ पे देखा गया कि काफ़ी दोष हैं। इसके अकॉर्डिंग क्या है, फिर C B S C B C S system को लेके आया गया। इसमें एक और बात है कि जैसे मान लीजिए आपने दो सेमेस्टर पार किए या एक सेमेस्टर पार कर लिया, तो अगर आप आपने बीच में पढ़ाई छोड़ दी तो अभी सिस्टम क्या था कि आपको फिर से कंटिन्यू करने के लिए आपको फिर से वही चीज़ फिर से पढ़नी पड़ती थी। लेकिन अभी क्या होगा, अगर आपने मान लीजिए कि दो सेमेस्टर पढ़ लिए, अगर आपने बीच में पढ़ाई छोड़ दी, अगर आप एक साल के बाद दो साल के बाद फिर से कंटिन्यू करेंगे तो आपके वो दो सेमेस्टर भी बीच में गिने जाएंगे, आपको फिर से नहीं करने पड़ेंगे, इससे आपका टाइम सेव हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, क्योंकि इन संस्थानों के लगभग पच्चीस पचहत्तर प्रतिशत डिग्रीधारी छात्र बेरोजगार की समस्या से जूझ रहे हैं। अब देखिए यहाँ से जो पढ़े हुए हैं पचहत्तर परसेंट जो स्टूडेंट हैं जिनके पास डिग्रियाँ हैं वो भी बेरोजगार थे, है ना। इनको देखते हुए देखिए सरकार ने सी बी सी एस सिस्टम लागू किया जिससे देश में शिक्षा व्यवस्था को ठीक किया जा सके। देखिए शिक्षा व्यवस्था जो है ना, कमी है ना, इसे जैसे दूर करना है, तो इसलिए ये सिस्टम लेके आया गया, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बात करूँगा आगे सी बी सी एस की विशेषताएं क्या है। अब देखिए इसकी विशेषताएं क्या है, तो यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए केंद्रीय, राज्य और अन्य मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालयों के लिए एक समान है, यानी कि कोई केंद्रीय विश्वविद्यालय है, जो राज्य विश्वविद्यालय है या कोई भी अन्य विश्वविद्यालय है जिसे डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी कहा जाता है, उसके लिए सारी ये शिक्षा एक समान होगी। इसके तीन मुख्य पाठ्यक्रम हैं, मूल्य, वैकल्पिक और बुनियादी। तो इसमें देखिए निराकलीन पाठ्यक्रम भी उपलब्ध हैं जिसमें जिसका मूल्यांकन संतोषजनक या असंतोषजनक रूप में किया जाता है। यह S G P A semester grade point average या C G P A cumulative grade point average की गणना में शामिल नहीं है। उसके बाद देखिए एक प्रभावी और संतुलित परिणाम प्रदान करने के लिए तीनों मुख्य पाठ्यक्रमों का मूल्यांकन और प्रयोग किया जाता है। यानी कि देखिए एक अच्छी शिक्षा के लिए, प्रभावी शिक्षा के लिए क्या है, तीनों मुख्य जो पाठ्यक्रम है ये वाले, इनका प्रयोग किया जाता है। अब देखिए जैसे मान लीजिए आपने कोई कोर्स किया, उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे ग्रेड मिलेंगे, उसके अकॉर्डिंग आपको पॉइंट्स मिलेंगे।
ग्रेड क्या है देखिए, ओ यानी कि अगर आपको ओ ग्रेड मिला है, आपकी परफॉर्मेंस क्या है सर्वोत्तम, आपको यानी कि दस पॉइंट मिलेंगे। ए प्लस में अति उत्कृष्ट होगा तो आपको नौ पॉइंट मिलेंगे। ए में आपको बहुत अच्छा, ए मतलब बहुत अच्छा, इसमें आपको आठ पॉइंट मिलेंगे। बी प्लस मतलब आपको अच्छा है, परफॉर्मेंस आपकी अच्छी है, आपको सात पॉइंट मिलेंगे। और देखिए यहाँ पे बी में औसत से ऊपर आपने परफॉर्मेंस दी है, आपको छः पॉइंट मिलेंगे। सी है औसतन जिसमें पाँच पॉइंट, पी है उत्तीर्ण यानी कि आप पास हो गए तो चार पॉइंट, एफ है फेल यानी कि अनुत्तीर्ण जिसमें आपको ज़ीरो पॉइंट है, और ए बी यानी कि अनुपस्थित आप ज़ीरो पॉइंट है, आप उपस्थित नहीं हुए। ठीक है, तो ये यहाँ पे चीज़ें आपको बताई गई हैं इसके अकॉर्डिंग। तो बात करेंगे कंप्यूटर आधारित मूल्यांकन और कंप्यूटर की सहायता से मूल्यांकन यानी कि कंप्यूटर बेस्ड एवेल्यूएशन और कंप्यूटर असिस्ट एवेल्यूएशन के बारे में। तो देखिए कंप्यूटर बेस्ड एवेल्यूएशन क्या है। देखिए जब भी कोई आप टेस्ट देते हैं ऑनलाइन, अगर आप कोई ऑनलाइन परीक्षा देते हैं जैसे Ugc NET का एग्ज़ाम आप ऑनलाइन देते हैं तो उसे बोलते हैं कंप्यूटर आधारित मूल्यांकन। अब देखिए उसी के द्वारा अगर जैसे आपका ऑनलाइन टेस्ट चेक होता है तो उसे बोलते हैं कंप्यूटर असिस्ट मूल्यांकन या कंप्यूटर की सहायता से मूल्यांकन। तो देखिए कंप्यूटर आधारित मूल्यांकन का तात्पर्य है ऑनलाइन क्विज और परीक्षण के उपयोग से है, जहां विद्यार्थी कंप्यूटर पर पेपर का प्रयास करते हैं। ठीक है, इनकी जब आप ऑनलाइन टेस्ट देते हैं या ऑनलाइन कोई आप परीक्षण देते हैं, पेपर देते हैं, तो कंप्यूटर की सहायता से होता है, तो उसे कंप्यूटर आधारित मूल्यांकन कहा जाता है। परीक्षा ऑनलाइन अपलोड की जाती है और छात्रों को इसका लिंक दिया जाता है कि ताकि वो इसे भी कहीं भी एक्सेस कर सके, अभिगम कर सके। जैसे आपके सेंटर बनाए जाते हैं ना कहीं ना कहीं, तो उसमें क्या होता है, आपको लिंक दिया जाता है आपके पेपर का, जिसको ओपन करके फिर आपका टेस्ट वो स्टार्ट हो जाता है। सो देखिए इसका उपयोग मूक हो गया, ऑनलाइन पाठ्यक्रम, ऑनलाइन मॉक टेस्ट आदि में किया जाता है। सो कंप्यूटर आधारित मूल्यांकन का उपयोग करने का एक अन्य तरीका छात्रों के लिए निर्धारित परीक्षा केंद्र पर जाकर परीक्षा देना है। जैसे देखिए बहुत सारे बच्चे इंडिया में एग्ज़ाम देते हैं ना यहाँ पे Ugc NET का, तो देखिए अलग के सबके अलग अलग सेंटर बनाए जाते हैं। जैसे हर पूरे देश में देखिए पाँच सौ साढ़े पाँच सौ सेंटर बनते हैं जहाँ पे आप जाके टेस्ट देते हैं। टेस्ट एक ही होता है लेकिन सेंटर अलग अलग होते हैं। इसका उपयोग देखिए वस्तुनिष्ठ और वर्णनात्मक दोनों प्रश्नों के लिए किया जा सकता है, यानी कि जो क्वेश्चन है जो होते हैं जिसमें चॉइस होती है ना, ऑप्शन होते हैं वो वाले भी, और बड़े बड़े जो प्रश्न होते हैं उनके उनके लिए भी ये ऑनलाइन टेस्ट होता है। बैंकिंग क्षेत्र में भर्ती के लिए मुख्य परीक्षा में बहुविकल्पीय प्रश्नों के अलावा निबंध और पत्र लेखन सहित अंग्रेजी भाषा की परीक्षा भी इसमें शामिल होती है। यानी कि कंप्यूटर बेस्ड एवेल्यूएशन या कंप्यूटर आधारित मूल्यांकन का मतलब क्या है? जब आपको सिर्फ टेस्ट देना है कंप्यूटर के ऊपर या अपना कोई भी पेपर देना है। अब आ रही है यहाँ पे कंप्यूटर की सहायता से मूल्यांकन की, कंप्यूटर असिस्ट एवैल्यूएशन। कंप्यूटर सहायता मूल्यांकन का मूल्यांकन का तात्पर्य है कंप्यूटर के उपयोग से है। देखिए, प्रतियोगी परीक्षा में जो ओ एम आर शीट होती है, उत्तर पुस्तिका विद्यार्थियों को प्रदान की जाती है। विद्यार्थी द्वारा चिन्हित प्रतिक्रिया शीट्स को ओ एम आर यंत्र द्वारा स्कैन किया जा सकता है और स्कैन डाटा को कंप्यूटर में रिकॉर्ड किया जाता है। उसके बाद देखिए, फिर कंप्यूटर प्रोग्राम का उपयोग करके प्रतिक्रिया का मूल्यांकन किया जाता है। यह कम समय में और हाथ संबंधी जांच की तुलना में परिणाम जल्दी घोषित करता है। इस प्रकार कंप्यूटर सहायता प्राप्त मूल्यांकन में कंप्यूटर का उपयोग मूल्यांकन के लिए किया जाता है, ना कि परीक्षण के लिए। देखिए, परीक्षण का प्रयोग किसमें होता है? कंप्यूटर बेस्ड में। मूल्यांकन का उपयोग होगा इसमें। अब देखिए, मान लीजिए कि आपने टेस्ट दे दिया, ओ एम आर शीट क्या होती है, जब हमारा ऑफलाइन एग्जाम होता था ना, जहाँ पे ऐसे, जहाँ पे हमें देखिए हर एक क्वेश्चन को ऐसे सर्कल करना होता था कि कौन सा क्वेश्चन सही, उसका आंसर सही है वो। अब देखिए, ओ एम आर शीट में क्या होता है कि जब आपने पेपर दे दिया तो आपकी जो सारी शीट्स को ओ एम आर यंत्र द्वारा स्कैन किया जाता है। जितने भी एग्ज़ाम होते हैं वो सारे स्कैन होकर कंप्यूटर के अंदर चले जाते हैं। अब देखिए, उसके अंदर जो एक सेट बना होता है, जो जैसे जो परीक्षार्थी जैसे जो परीक्षा लेते हैं ना, तो उन्होंने एक ओरिजिनल जो आंसर की होती है वो उसमें डाली होती है, तो उसके अकॉर्डिंग सारे पेपर चेक होते हैं। जो जो उसमें आंसर सही है वो पहले फिट होते हैं कंप्यूटर के अंदर। जैसे आपकी शीट स्कैन करके अंदर गई, अगर आपके उसके आंसर उसके अकॉर्डिंग है तो आपका उसमें अच्छा रिजल्ट आएगा, नहीं है तो आपका रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा। तो उसमें देखिए अपने आप एक कंप्यूटर पता लगा लेता है कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए, कितने गलत किए। तो इसका अर्थ यह हुआ कि कंप्यूटर आधारित मूल्यांकन में आपको सिर्फ पेपर देना है, कंप्यूटर की सहायता से मूल्यांकन क्या है कि आपका रिजल्ट निकालना है, तो ये इसमें आता है। अब देखिए यहाँ पे लास्ट टॉपिक है मूल्यांकन पद्धतियों में नवाचार, इनोवेशन इन एवेल्यूएशन सिस्टम। अब देखिए बहुत सारे तरीके अपनाए जाते हैं मूल्यांकन में, जो भी एक नया तरीका है। अब देखिए नवाचार के अंतर्गत कुछ नया और उपयोगी तरीका अपनाया जाता है, जैसी जैसे नई विधि, नई तकनीक, नई कार्य पद्धति, नई सेवा, नया उत्पाद आदि। नवाचार को अर्थतंत्र का सारथी माना जाता है। नवाचार को उस प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जिसमें एक नियोजित एवं पूर्व परिभाषित मानकों के आधार पर किसी छात्र के उपलब्धियों की सफलता का आकलन किया जाता है। वर्तमान समय में हमारे देश में भी मूल्यांकन भी में भी नवाचार पद्धतियों का प्रयोग किया जाने लगा है। आज भारत की मूल्यांकन प्रक्रिया में नवाचार का सबसे प्रमुख आईसीटी का प्रयोग है। नवाचार और आईसीटी आधारित मूल्यांकन पद्धति के प्रयोग से परंपरागत मूल्यांकन की प्रक्रिया को नई दिशा प्राप्त हुई है। ठीक है, इसमें विशेषताएं नीचे दी हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि मूल्यांकन पद्धतियों में नवाचार का मतलब क्या है, मूल्यांकन की नई नई तकनीकों को लेके आना। पहले मूल्यांकन कैसे किया जाता था, हाथ से, जैसे पेपर आया हाथ से चेक किया, उसमें रिजल्ट आने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता था, उसमें गलतियाँ भी हो सकती हैं, है ना। कई बार टीचर क्या करते थे कि आपके क्वेश्चन जो आपने सही किए हैं वो कई बार वो चेक नहीं कर पाते थे, तो उससे आपका नुकसान होता था। अभी क्या है कि देखिए आईसीटी के माध्यम से क्या है, कंप्यूटर द्वारा सब कुछ चेक होता है, नई नई मूल्यांकन तकनीक आ गई है जिससे आपका रिजल्ट भी जल्दी आता है और आपका फ़ायदा भी होता है। तो देखिए ऐसे ही मूल्यांकन पद्धतियाँ नई नए तरीके की आ रही हैं, जैसे ऑनलाइन टेस्ट होता है, ऑनलाइन ही आपका एग्ज़ाम चेक हो जाता है। तो देखिए परीक्षा की व्यवस्था पूर्णतः ऑनलाइन हो गई है। योग्यता एवं फीस की इत्यादि की जांच के बाद छात्रों को सीधे परीक्षा का प्रवेश पत्र ऑनलाइन ही उपलब्ध कराया जाता है। देखिए आजकल सारी परीक्षा ऑनलाइन है, ऑनलाइन ही आपका यहाँ पे एडमिट कार्ड आएगा। लेकिन पहले क्या होता था, पहले आप हाथ से फार्म भरते थे, उनको भेजते थे उनके पते पे, फिर आपके घर पे एडमिट कार्ड आता था। कई बार एडमिट कार्ड इतनी देर से आता था आपकी परीक्षा निकल जाती थी, है ना, वो चीज़ें। परीक्षा के माध्यम से मूल्यांकन प्रक्रिया प्रक्रिया को पूरी तरह से वस्तुनिष्ठ बना दिया है। यानी कि परीक्षा के माध्यम से क्या है, जो मूल्यांकन प्रक्रिया है वो पूरी तरह से वस्तुनिष्ठ है, यानी कि सरल हो गई है थोड़ी सी। <clears throat> अब छात्रों को काउंटर पर फीस जाकर फीस जमा की करने की आवश्यकता नहीं है, ना ही उन्हें लाइन में लगने की आवश्यकता है। अब वो फीस को ऑनलाइन जमा कर सकते हैं। जब आप Ugc NET का एग्ज़ाम देने जाते हैं, उससे पहले जब आप फॉर्म भरते हैं, आपको सारी फ़ी ऑनलाइन ही पे करनी है, आप घर से भी कर सकते हैं। आईसीटी आधारित पूर्व आईसीटी पर आधारित पूरी परीक्षा प्रक्रिया पूर्णतः विश्व विश्वसनीय, वैध एवं प्रायोगिक व्यवस्था पर आधारित होती है या पूर्णतः सुरक्षित एवं पारदर्शी होती है। अब देखिए यहाँ पे जो भी आपकी जो फॉर्म भरा जाएगा, जो जो कुछ भी होगा वो सब कुछ पारदर्शी है और सब कुछ सुरक्षित है। यह ना केवल सरल एवं अच्छी है, बल्कि इसमें समय धन दोनों की बचत होती है। इसमें आंकड़ों का हस्तांतरण भी आसानी से होता है। देखिए जब आप ऑनलाइन ही अपना रिजल्ट चेक करते हैं, ऑनलाइन फ़ी पे करते हैं, सब कुछ ऑनलाइन हो गया है, तो ये एक मूल्यांकन का नया तरीका है। ठीक है, मूल्यांकन का तरीका नया है। टेस्ट अगर आपने ऑनलाइन दिया, आपका रिजल्ट ऑनलाइन आ गया, आपका एडमिट कार्ड ऑनलाइन आ गया, सब कुछ यहाँ पे ऑनलाइन हो गया। और ये पारदर्शी है क्योंकि आपकी जो जैसे आपने मान लीजिए फॉर्म फिल किया, ठीक है, तो आपका एडमिट कार्ड जो है वो भी आपको आपकी मेल पे मिल जाएगा, कोड भी आपको उस पर मिल जाएगा, सब कुछ आपको यहाँ पे ऑनलाइन उपलब्ध करवाया जाता है। तो वो है मूल्यांकन पद्धतियों में नवाचार। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।